Hello and Welcome Everyone तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि फिल्डर जब भी फिल्डिंग करते समय बॉल को कैच करता है तब फिल्डर अपने हाथों को पीछे कर लेता है तो पीछे करने से फिल्डर के हाथों पर इंजरी नहीं होती क्योंकि जब वो हाथ को पीछे करता है तो time interval increase हो जाता है time interval increase होने के कारण जो force होता है वो decrease हो जाता है जो की formula इसमें Newton's second laws of motion का use होता है जो की force is equals to change in momentum upon time interval होता है इधर change in momentum constant होता है जिससे f is inversely proportional to time interval होता है जिससे time को increase करने से force decrease हो जाता है और उसके हाथों में force बहुत कम लगती है जिससे उसको injury नहीं होता और कहीं वो short interval के लिए जाता तो short interval of time में force increase हो जाता जिससे filter को injury हो सकती थी तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो share, subscribe और like